हालो सर नमस्कार यह देखिए आपपा प्रजेक्टर जो है यहां में आन कर दिया है यह और प्रजेक्टर आन हो रहा है हमें ब्लू लाइट अप कर दो ताकि रिफ्लेक्शन ना पड़े बेल लाइट कंडिशन में ही है प्रजेक्टर आपको अभी मेरे केमरा साइट का रखा है यहां पर वीडियो दिखा दो फिर बन करने से बढ़े हैं आपको प्रजेक्टर भी दिखाओंगा ओके तो तो यह प्रजेक्टर जोने और कर दिया है मैंने ठीक है टीक है टीक है टीक है टीक है यहां यूएसबी से कुछ वीडियो ज़ी में आपको प्ली करके दिखा देता हूं ओके यहां पर आप देख सकते हैं क्वालिटी डेलाइट कंडिशन में यह प्रजेक्टर का ही वॉलियोम है और वाइस भी काफी अच्छी प्रजेक्टर के देलाइट कंडिशन में ही दिखा रहा हूं कि आपको अपको में अपको प्रजेक्टर को टिखा पिर देखा दिया है पिर्सेट वह यह सब्लाइट अधर ऑल पर दीन करैंडिया है वह बमकूल के बहुत है है तर लोर से लिए लोगा है यहां मैंने प्रजेक्टर की वीडियो प्रजेक्टर की आपको चेक कर वा दी है और यह जो है आपका प्रजेक्टर यहां रखा हुआ है कि यह आपका प्रोजेक्टर यहां रखा हुआ है ठीक है मैं अभी इसे जो है आफ कर देता हूं यहां से यहां आफ कर दिया है प्रोजेक्टर इसके निकाल लेने जारा हुआ से और प्रोजिक्टर वहां से अभी निकाल दाए हैं ठीक है यहां लागे मैं दिख चेक करवा देता हूं यह आपका वारंटी कार्ड है और यह प्रोजेक्टर है तो प्रोजेक्टर भी में जो है चेक करो इधर ले आना जाए इसका दर्वाजी के सामने यह देखिए पूरा फ्रेश पीस भीज रहा हूं यहां से मैं आपको लोगे थोड़ा वर लिगा कर लेते हैं इसके फ्रेश पीसे चारो तरफ बहुमा लें अधे ठीक है चारो तरफ से ओके है बिल्कुल ठीक है यह फिल्टर है इसका यह किलिक पर बहार जाता है जब इसमें डस्ट वगेरा आ जाए ना अपका डस्ट जमे गई थोड़ टाइम बाद एक अपता दो अपता एक महीने बाद वह यह डिपेंट करता कि आपके हां किस तरीके का जो है डस्ट रहता है ओके तो यह आप इस थर पर इसको डस्ट क्लीन करके आउटसाइड वाला और यहां पर लगा सकते हैं इस तरीके से ओके ठीक है तर ओके है प्रजेक्टर एस सीरीज में आपको पूरा दिखा दिया है यह रखा हुए आपका ठीक है बागी आइडी इवनिंग में सेंट करता हूं ओके थैंक यू सर मॉडल पर्चेस करने के लिए